नमस्कार, आज मैं आपको बताऊंगी बॉर्डर वाले ब्लाउज की कटिंग एंड स्टिचिंग। जैसे आप लोगों ने कमेंट किया है कि हमें बॉर्डर वाला ब्लाउज कटिंग और स्टिचिंग बताइए, तो यहाँ पे मैंने ये बॉर्डर वाला कपड़ा लिया है। यहाँ पे देखिए बॉर्डर है दोनों साइड, इस तरह इसको हम बाजू पे लेंगे और यहाँ पे इसको हम पीछे लेंगे। तो इसके लिए क्या है, जब बॉर्डर वाला ब्लाउज बनाते तो हमें एक पल्लर पहले पीछे का बनाना है। तो या तो आप पेपर पे कटिंग करके बना सकते हैं या आप पहले पीछे का पल्लर निकालें। तो यहाँ पे किसी ने बोला है कि चौवालीस चेस्ट का बताइए। तो देखिए सबसे पहले तो आपको लंबाई लेनी है, जितनी भी आपकी लंबाई है उतनी आप पहले लंबाई का निशान लगाएं, उसके बाद आप उसमें एक इंच बढ़ा के लें। तो जैसे हमारी चौदह इंच की लंबाई है तो हम यहाँ पे ले रहे हैं पंद्रह इंच, ये तो हमने लंबाई ले ली। और उसके बाद जैसे हमारी ये बॉर्डर है ना, तो इसमें हमें अंदर वाली पट्टी लगानी है, इसको नहीं हम दबाएंगे अंदर की साइड, हम इसमें एक पट्टी लेंगे और उसको अंदर की साइड दबाएंगे। और यहाँ पे जैसे हम डीप गला बनाएंगे तो इसके हम शोल्डर लेंगे साढ़े पाँच इंच के। अगर आप सिंपल गला बना रहे हैं, जैसे पीछे का गला आप छः या सात इंच का बनाएंगे तो छः इंच के शोल्डर लेने हैं आपको। अब यहाँ पे चौवालीस चेस्ट है तो इसके हम आरोमल लेंगे, बोलेंगे हम साढ़े छः इंच। और इस तरीके से हमें निशान लगाना है पहले। अब इसके बाद देखिए हमें यहाँ से गोलाई, इस तरीके से गोलाई का निशान लगाएंगे। अगर आप अस्तर वाला बना रहे हैं तो पहले आप अस्तर की कटिंग करें इसी तरीके से, जिस तरीके से मैं कपड़े की कटिंग कर रहे हैं उसी तरीके से आपको पहले अस्तर की कटिंग करना है। और फिर जो साड़ी का कपड़ा अस्तर को उसके ऊपर रखना है, लेकिन साड़ी का कपड़ा हम थोड़ा सा बड़ा काटेंगे, यहाँ से बड़ा, यहाँ से भी बड़ा, क्योंकि इसको हम जोड़ेंगे तो साड़ी का कपड़ा थोड़ा फैलता है, तो वो आपको थोड़ा बड़ा ही लेना है। जो मैं हमेशा आपको कटिंग में बताती हूँ, जब भी आप साड़ी का कपड़ा काटें तो बड़ा काटें। अब देखिए चौवालीस चेस्ट है हमारी, यहाँ पे चौवालीस, तो पीछे का पल्लर हमारा बाईस इंच का है। बाईस का आधा करेंगे तो आएगा ग्यारह इंच, इस तरीके से। तो यहाँ पे आएगा ग्यारह इंच। तो ग्यारह इंच पे हम यहाँ पे निशान लगा लेंगे अपना फिटिंग का। उसके बाद एक इंच लेंगे हम यहाँ पे सिलाई के लिए। इस तरीके से हमें निशान लगानी है पहले। अब दो इंच की हमें गले की चौड़ाई लेनी है। गले की लंबाई हम यहाँ पे लेंगे छः इंच। अगर आप चाहें तो इसको डीप भी बना सकते हैं। तो अभी हम यहाँ पे छः इंच का गला काट रहे हैं और मैंने इसके शोल्डर लिए हैं, वो लिए हैं साढ़े पाँच इंच। और इसका गला हम रखेंगे आठ या नौ इंच का। लेकिन अगर आप नॉर्मल गला बना रहे हैं, जैसे सिंपल गला बनाते हैं, तो छः इंच के आपको शोल्डर लेने हैं। यहाँ पे आधा इंच आपको इस तरीके से बढ़ाना है। तो यहाँ पे सबसे पहले बॉर्डर वाले ब्लाउज में हमें पीछे का पल्लर निकालना है।
और यहाँ पे हम बीच में इस तरीके से निशान लगाएंगे प्लेट का, पीछे की प्लेट हम यहाँ पे निशान लगा लेंगे। उसके बाद इसको रखेंगे हम आगे की साइड इस तरीके से, और यहाँ पे लेंगे हम एक इंच जो हमारा प्लेट में जाएगा। एक इंच हमें इसमें बढ़ा के लेना है। अब देखिए आगे और पीछे का भी हमने गला बराबर काटा है। अब हमें जैसे आगे का गला बड़ा करना है, साढ़े छः इंच का रखेंगे, तो यहाँ पे हम इसको ऐसे करके बढ़ा लेंगे। आधा इंच हमें यहाँ पे आरोमल का कटिंग करना है ज़रूर, क्योंकि झोल आती है, इसलिए हमें इस तरीके से आधा इंच कटिंग करना है। अब हम यहाँ पे तीरे का निशान लगाएंगे, तो तीरे का निशान हम यहाँ पे चेस्ट के हिसाब से लगाते हैं, चौदह इंच पे निशान लगाएंगे तीरे का। ये हमने एक सीधा निशान लगा लिया। उसके बाद हमें एक इंच ऊपर की साइड लेना है इस तरीके से। अब हमारा जो फिटिंग का कपड़ा है वो निकालेंगे, तो ग्यारह इंच है हमारा यहाँ पे फिटिंग का कपड़ा। अब ग्यारह का हम आधा करेंगे इस तरीके से, तो यहाँ पे हमारी ये साढ़े पाँच इंच बीच में प्लेट आएगी। उसके बाद हम यहाँ पे लगाएंगे टक्स का निशान, तो हम टक्स का निशान यहाँ पे लगाएंगे दस इंच पे। अब एक प्लेट हमारी यहाँ पे आ जाएगी और दो इंच की हमें इन प्लेटों में दूरी रखनी है, दो दो इंच की। इस तरीके से हमने प्लेट का निशान लगा लिया। अब ये हमारा कपड़ा बचा हुआ है, तो इसमें हमें देखिए बाजू की चौड़ाई के लिए कपड़ा इसमें लगाना पड़ेगा, क्योंकि इसकी चौड़ाई कम है कपड़े की, तो हैवी चेस्ट है। अब यहाँ पे हमारे कपड़े की जो चौड़ाई है वो पंद्रह इंच है और हमें चाहिए यहाँ पे चौड़ाई दस इंच, तो हम कपड़े को इस तरीके से करेंगे और यहाँ पे हम ये कपड़े को जोड़ेंगे। इसको हमें ऐसे रखना है। अब देखिए यहाँ पे हमारा जो कपड़ा है उसकी लंबाई हमें पूरी लेनी है, तो यहाँ पे हमारे कपड़े की लंबाई है वो आठ इंच है। तो यहाँ पे हमें पहले कटिंग का निशान लगाना है तीन इंच पे। देखिए इस तरीके से हम यहाँ पे तीन इंच पे निशान लगा के और ऐसे काटेंगे। उसके बाद हम इसको ऐसे जोड़ेंगे, यहाँ पे हम जोड़ेंगे इसको। ये भी छोटा है और कपड़ा कम है, तो इसको हम ऐसे करके जोड़ेंगे क्योंकि हमें पूरा जोड़ना है। और यहाँ पे जैसे मैंने आपको बताई, यहाँ पे हमें चौड़ाई लेनी है दस इंच, तो दस इंच की हमारी चौड़ाई होनी चाहिए जब भी हमारे आरोमल में अच्छे से आएगा। तो यहाँ पे देखिए दस इंच की इस तरीके से हमने चौड़ाई ली है और इसको हमें पहले जोड़ना है।
यहाँ पे हम इसको जोड़ेंगे। तो जोड़ने के बाद जो मैंने कटिंग का निशान लगाया ना, इसको हम ऐसे करके ऐसे करके रखेंगे और फिर हम यहाँ पे लेंगे तीन इंच। तीन इंच लेने के बाद हमें यहाँ पे ऐसे करके इसको काटना है। फिर हमारी बाजू की चौड़ाई हमें बराबर मिलेगी क्योंकि हमने इसमें ये टुकड़ा जोड़ा है। तो जब भी आपके कपड़े की चौड़ाई कम हो तो आप इसी तरीके से जोड़ें और यहाँ पे चौड़ाई आपको दस इंच की लेनी है डबल करके। और इसको अगर आप इस तरीके से खोलेंगे ना तो यहाँ पे हमारी बीस इंच की चौड़ाई आनी चाहिए। तो इस तरीके से भी आप बाजू को जोड़ें अगर कपड़ा कम है तो। अगर आपका कपड़ा ज़्यादा है चौड़ाई में तो आप बीस इंच की चौड़ाई लेके कटिंग कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमारा ये आगे का पल्लर हो गया और ये हो गया हमारा पीछे का। तो अगर आप अस्तर वाला कटिंग करेंगे तो पहले इसी तरीके से आपको अस्तर की कटिंग करनी है, फिर साड़ी के कपड़े के ऊपर रखना है और फिर कटिंग करना है। और हाँ, अभी जो मैंने बॉर्डर वाले ब्लाउज की कटिंग और स्टिचिंग डाली है उसको भी आप देख लें, तो उससे भी आपको कुछ आइडिया मिलेगा। तो यहाँ पे हमारा एक कम कपड़ा बचा हुआ है, एक कपड़ा बचा हुआ है, तो इसमें से ही हम गले की पट्टी निकालेंगे। तो देखिए कपड़े को हमें ऐसे करके तिरछा करना है। तो इसमें तो हम जैसे अस्तर का जो पीला कपड़ा लेके हम अंदर की साइड भी इसमें पट्टी लगा सकते हैं। तो यहाँ पे हमारा एक कपड़ा कम था तो हमने इसी को काट के आपको बताना है। तो यहाँ पे आप डेढ़ डेढ़ इंच की चौड़ाई रखें पट्टी की, ये हमने डेढ़ इंच की चौड़ाई ली है। तो अगर आपका कपड़ा ज़्यादा है तो आप उसी में से काटें, ब्लाउज का जो कपड़ा है उसी में से काटें और इस तरीके से आपको पट्टियाँ जोड़नी है इस तरीके से। तो ये हमारी ये गले की पट्टी हो गई और ये कपड़ा बचा हुआ है तो इसमें से हमें हुक वाली और काज वाली पट्टी निकालनी है। तो यहाँ पे हमारी जो काज वाली पट्टी है उसकी चौड़ाई होनी चाहिए तीन इंच की। तो इसको हमें ऐसे डबल करके लगाना है, इसको ऐसे करके डबल करके लगाना हमें पट्टी को। तो तीन इंच की यहाँ पे हम चौड़ाई लेंगे और एक कपड़ा बचा हुआ है इसमें से हमें हुक वाली पट्टी बनानी है। तो यहाँ पे हमारी पट्टी की चौड़ाई होनी चाहिए, वो होनी चाहिए डेढ़ इंच। तो यहाँ पे हमारी पट्टी की चौड़ाई डेढ़ इंच की है, तो इसको हम अंदर की साइड लगाएंगे जो हमारी हुक वाली पट्टी है। और हाँ, अगर आप पे स्टिचिंग नहीं आती है हैवी ब्लाउज की तो उसका भी वीडियो मैंने डाला है कि हैवी ब्लाउज की स्टिचिंग हमें कैसे करनी है, तो प्लीज़ आप चैनल में देख लें। मैंने बहुत ही आसान और सरल तरीके से इसमें जो टक्स हैं वो किस तरीके से डाले जाते हैं तो वो मैंने बताए हैं, तो प्लीज़ आप चैनल में देख लें। और वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। और कुछ पूछना या सीखना चाहते हैं तो प्लीज़ नीचे कमेंट कीजिए। और जो नए लोग हैं वो वीडियो को पहली बार देख रहे हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, इससे क्या है आने वाली जो नई वीडियो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। धन्यवाद।